नमस्कार दोस्तो मैं हूँ सीमा बूरा दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि विंड रिलीज पोस को कैसे प्रैक्टिस किया जाता है और इसके क्या क्या बेनिफिट है दोस्तो विंड रिलीज पोस को वायू निसकासन भी कहा जाता है दोस्तों जिनके पेट में बहुत अधिक गैस बनती है जो कब्ज गैस अपच जैसी समस्याओं से पिडित रहते हैं उनके लिए यह आसन बहुत ही अधिक उपयोगी होता है इसे करने से हमारे जोडों पर भी बहुत ही अधिक लापकारी प्रभाव पड़ता है दोस्तों वायू निसकासन को करने के लिए सबसे पहले हम ऐसे कागासन की पोजीशन पर बैठ जाते हैं और आपने दोलों हथेलियों को ऐसे अपने तल्वों के नीचे से ऐसे रख लेना है और ऐसे कमर गर्धन आपकी बिल्कुल सीधी रहेगी इसके बाद आपने स्वास अं छोड़ते हुए अपनी गर्धन को नीचे कीजिए और धीरे धीरे ऐसे सीधे हो जाए अपने घुटनों को सीधे कीजिए और ऐसे अपने सीर को अपने घुटने में लगाने का प्रियत्म कीजिए इस इस्तीती में आपके दोनों घुटने बिल्कुल सीधे रहें भी स्वास छोड़ते हुए, स्वास अंदर भड़ते हुए ऐसे बैड जाएंगे और उपर की तरफ देखेंगे, एक्सहेल करते हुए सीधें, इन्हेल करते हुए, ऐसे कागाशन बैठकर उपर की तरफ देखेंगे, इसे करने से हमारे जॉइंट काफी मजबूत बनते हैं और हमारे पेट में जो गैस बन जाती है, कब जो गैस अपत जैसी समस्याई दूर होती हैं, इस अभ्यास को ऐसे ही आप 8 से 10 बार प्रेक्टिस की कीजिए, इसे करने से हमारे हिप से थाई, नीज काफी मजबूत बनते हैं, घुटनों के दर्द को दूर करने के लिए भी यह बहुत अच्छा आसन होता है, फिर दोनों हाथों को ऐसे बैड जाएंगी, दोस्तों इस वायू निजकासन अभ्यास को ऐसे ही आप 8 से 10 बार प वीडियो पसन आए, इसे लाइक कीजिए, सियर कीजिए, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद